अब एसी में बैठने वाले क्या जाने गरीब का क्या हसर होता, कैसा पसीना होता, कैसा ढोते हैं, कैसा क्या करते।
कुली के लिए तो कोई काम नहीं किया उन्होंने।
और किसके साथ है, इंडिया या एनडीए?
इंडिया के साथ होंगे।
परिवर्तन कुछ होगा?
परिवर्तन तो लाना चाहिए, परिवर्तन होगा।
भाई देखिए, हम आपसे परेशान होंगे तो आपको ज़रूर धक्का मारेंगे ना।
मजबूरी है, हम फिर सरकार बदलने के लिए सोचेंगे।
lucknow के रेलवे स्टेशन पे थे तो यहाँ कुलियों के बीच में आए। ये भी दुनिया का जो भी यहाँ यात्री आते हैं और दुनिया का बोझ उठाते हैं। एक फिल्म आई थी कुली नंबर 1, तो उसमें होता था कि जो दुनिया का बोझ उठाता है, इस तरह का गाना था। तो इन लोगों को भी कि ये इन लोगों के जीवन में क्या बदलाव आया है और कौन इनके लिए बेहतरीन साबित हुआ है अब तक, लोगों के इन आम लोगों से बात करेंगे। इन आम कुली हैं हमारे बीच में। आप लोगों के जीवन में भी कुछ बदलाव आया और आप लोगों के लिए ऐसा कौन सी सरकार बेहतर रही कि जिन्होंने आम लोगों के लिए काम किया है?
हम लोगों के जीवन में congress सरकार थी और उन congress सरकार ने ही सब कुछ हम लोगों के लिए किया। congress ही की सरकार में हम लोगों को उठने बैठने का जगह मिला, उन्हीं के सरकार में हम लोगों को यूनिफॉर्म मिला, उठने बैठने का जगह मिला। और जब से यानी सब कुछ उन्होंने दिया हम लोगों को।
और जो 9 साल से मोदी सरकार रही है, इसमें देखिए नई नई ट्रेनें आ रही हैं,
9 साल में मोदी ट्रेनें तो मोदी सरकार ने बहुत चलवा दिया, अरे हाँ, रेलवे स्टेशन का भी।
रेलवे स्टेशनों की तस्वीर बदल गई। तो आप लोगों की भी तकदीर बदली कि नहीं कुछ तस्वीर?
अरे हम लोगों को जितना बना दिए कि जो मिलता था वो भी छीन लिए।
क्या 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 मिलता था और क्या?
अरे हम लोगों को वर्दी मिलती थी वो भी छीन लिए। हम लोगों के लिए मजदूरी तमाम थी वो भी छीन गई। अब तो चारपहिया गाड़ी चला दिए हैं, उस पर यात्री को ढोना शुरू कर दिए हैं, सामान भी ढो ले जाते हैं, बोलने पे झगड़ा भी होता है, अपने अधिकारी को सूचना भी देते हैं, इधर सुन लेते हैं इधर निकाल देते हैं। कोई कोई अधिकारी थोड़ा सा रहम कर देता है तो उनको डांट फटकार देता है, उनका चालान भी कर देता है, लेकिन सब लोग नहीं करते। तो इस प्रकार से हम लोगों की मजदूरी, आप यहाँ 2 घंटा 4 घंटा बैठ के देखें कि हम लोग 2 बजे दिन में आते हैं और रात में 9-10 बजे एक सवारी मिलती है, चाहे वो 50 की मिले, चाहे वो 100 की मिले, चाहे वो 200 की मिले। यही हम लोगों की मजदूरी है।
क्यों काका, कैसा रहा है जो 9 साल का कार्यकाल रहा है मोदी जी का? कुछ आप लोगों के भी जीवन में बदलाव आया है?
अरे कुछ नहीं बाबू, कुछ नहीं बदलाव आया बाबू। हाँ, हम लोग लकीर के फकीरे रह गए सर,
ये देख रहे होंगे यहीं lucknow रेलवे स्टेशन से लेके और पूरे महानगर में वो होल्डिंग लगी, पाई पाई से गरीब की भलाई। तो आपका भी कुछ भलाई हुआ कि नहीं?
कुछ नहीं भाई, जो उर्दी फुर्दी मिलता रहा यो चला गए। हाँ, अब एसी में बैठने वाले क्या जाने गरीब का क्या हसर होता, कैसा पसीना होता, कैसा ढोते हैं, कैसा क्या करते हैं।
नहीं, मोदी जी तो कहते हैं हम गरीबी में पले, गरीब
अरे गरीब भी, हाँ हाँ भाई बिल्कुल सही बात है।
गरीबों का दर्द समझते हैं वो।
का हो ही गया, पूरा साल गुजर गए, एक ठो उर्दी मिलता रहा वो चला गया।
वर्दी नहीं मिलती है।
नहीं वर्दी ना गर्म ना ठंडा कुछ नहीं मिलता है। हाँ
अच्छा।
हाँ, 3 वर्दी मिलती थी, अब वो भी चला गया। अब बताइए 4-5 गाड़ी चलवा दे रहे हैं, उसमें जो 2-4 पैसा मिलना था वो भी चला जा रहा है। ये का हमन कर अच्छा करते हैं बताइए, क्या गरीबी हटा रहे हैं, कहाँ कैसे शादी के कर पाएंगे, कैसे ब्याह कर पाएंगे।
अभी गुजारा हो जा रहा है कि नहीं आप लोगों
अरे कैसे गुजारा हो जाता है, कहाँ हो। सुबेरे के नंबर लगाया, अभी नंबर कटा है।
को? अच्छा।
सुबेरे के नंबर लगाया हूँ, अभी 200 को कटा, वो भी 3 घंटा गाड़ी लेट थी, वो बैठे बैठे अभी कटा है। बताइए क्या करेंगे।
तो 2024 का चुनाव आने वाला है, कुछ परिवर्तन देख रहे हैं आप?
अब देखिए बाबू, ऐसा है वक्त आएगा तो बताएंगे। अगर ये हम लोग के बारे में अगर कुछ किए तो हम साथ में रहेंगे। जो ही हमारा काम करे वही मेरा नेता है, चाहे वो समाजवादी हो, चाहे Congress हो, चाहे ये भाजपा हो। जो हमारा काम करेगा, हम लोग के दुख सुख में साथ देगा वही।
जो 9 साल का कार्यकाल है, इसमें आप लोगों के लिए भी कुछ काम हुआ है, कुछ बदलाव आया है जीवन में कुलियों के लिए?
बहुत बदलाव आया, इतना बदलाव कर दिए हैं कि जितना मजदूर हैं, मजदूर करने वाले छोटे वर्ग के लोग, उनके लिए इतना बदलाव करे हैं कि समझ लीजिए कि सब काम साफ कर दिए हैं।
क्या क्या आया?
अब मजदूरी करे की ज़रूरत नहीं है, घर पे बैठा रहो, 2000 लो, उसी में घर चलाओ।
अच्छा, तो मिल रहा है 2000 की नहीं आपको?
इतना बदलाव हमको तो नहीं मिल रहा है।
तो किसको मिल रहा है?
हमारे पिताजी को मिल रहा था, हमारे पिताजी एक्सपायर हो गए।
अच्छा, 2000 रुपये कितना महीना?
नहीं नहीं, वो जो देते हैं किसान सम्मान निधि, हाँ, 500 रुपये महीना
किसान सब मतलब 500 रुपये महीना। तो अब आ रहा है कि नहीं? तो आपके नाम पे ट्रांसफ़र हो गया होगा?
ट्रांसफ़र हुआ, लेकिन आ नहीं रहा। हम कुछ बनवाए, कागज़ भी बनवाए, तब भी नहीं आता।
नहीं आ रहा। अच्छा ये बताओ, जैसे देख रहे होगे चारों तरफ चमक धमक बढ़ गई है, रेलवे स्टेशन आपका चमक रहा है, ट्रेनें बढ़ गई और बहुत सारा काम हो गया है और सरकार खूब दावा कर रही, तो तुम्हारी कुछ चमक बढ़ी है कि नहीं? तुम्हारे जीवन में कुछ बदलाव आया कि नहीं आया?
कूली के लिए तो कोई काम नहीं किया उन्होंने। कहते हैं छोटे वर्ग के लिए हमने बहुत काम किया, लेकिन छोटे वर्ग के लिए कोई काम नहीं किया।
ऐसे कैसे फिर कैसे बैठे हो?
हैं?
ऐसे कैसे बैठे हो? कुछ काम धाम नहीं है इस समय?
देख रहे हो सारा सन्नाटा पड़ा हुआ है, काम ही नहीं, क्या किया जाए।
सन्नाटा का है? कोनो ट्रेन व्रेन नहीं आ रही है?
ट्रेन है मगर काम ही नहीं है।
क्यों?
अब क्या बताया जाए।
तो कैसे गुजारा हो रहा है आप सबका?
अरे किसी तरह चल रहा है काम।
तो कुछ बदलाव हुआ कि नहीं 9 सालों में आप लोगों के जीवन में?
कुछ नहीं, हमको तो कुछ नहीं जान पड़ रहा है।
सरकार की तरफ से कुछ जो दावा होता है कि हमने गरीबों को खूब भला किया, तो आप लोग भी उसी में हैं।
हम लोगों का नहीं हो रहा तो क्या जाने अब।
काहे नहीं हो रहा यार?
नहीं, कुछ नहीं मिल रहा हम लोगों को।
अच्छा, आप सबके लिए बढ़िया रेल मंत्री कौन रहा है कुलियों के लिए?
लालू प्रसाद यादव।
क्या किए थे बताओ?
अरे सारे लोग, आधे ज़्यादा लोगों को नौकरी दे दिया यहाँ। हाँ,
और ये जो है अभी रेल मंत्री, क्या नाम है इनका, जानते हैं कि नहीं रेल मंत्री जो है?
इनका तो कोई काम अश्विनी वैष्णव है।
हाँ, तो कुछ काम धाम कर रहे हैं कि नहीं कुलियों के लिए?
रेल का काम कर रहे हैं मगर हम लोगों का काम तो नहीं हो रहा है।
रेलवे का हो रहा है।
हाँ जी,
अच्छा, क्या माहौल है इस बार 2024 में? आम लोग, आप लोग का कुलियों का क्या चल रहा है दिमाग में इस बार, किसके साथ है, इंडिया या एनडीए?
इंडिया के साथ होंगे।
इंडिया के साथ।
हाँ,
तो जो मोदी जी कह रहे हैं कि 2024 में हम फिर झंडा फहराएंगे,
अरे तो कहने से कोई रोक सकता है किसी को?
गुजारा आसानी से नहीं हो पा रहा है।
नहीं होता रहा।
क्या दिक्कतें क्या आ रही हैं?
बच्चे कहाँ जाए?
दिक्कतें मजदूरी कम हो गई हैं।
अब आमदनी नहीं होगा,
मजदूरी कम हो गई।
हाँ, सुविधाएं सरकार बढ़ाती जा रही है, हम लोग भूखमरी के कगार पे हैं।
अच्छा,
हाँ,
अपना पाल के बच्चों क्या
ये सरकार की तरफ से दावा ये किया जाता है कि हमने आम लोगों के जीवन में बहुत सारे बदलाव ला दिए, लोगों की इनकम बढ़ गई, कमाई बढ़ गई
कहाँ आया भैया?
नहीं बदलाव आया लेकिन
है, बदलाव है।
बदलाव बहुत आया, मैंने बैटरी कार गाड़ी आ गई, एक्सीलेटर लग गया, लिफ्ट लग गया, जगह जगह अपना संकेत लग गया, तो बदलाव तो हुआ ही।
लिफ्ट लग गई, एक्सीलेटर लग गए।
तो आप लोगों के लिए कहीं एडजस्ट करने की बात हुई कि नहीं?
हम लोगों को कोई नहीं सुनने वाला है
नहीं नहीं, हम गरीब आदमी कौन सुनता है?
इस सरकार में, तो कोई नहीं सुनने वाला है।
सरकार तो गरीबों की बात कर रही है,
कहाँ कौन सा
अब
जगह जगह जो
अरे आप आंकड़े निकाल लीजिए, पहले कितने गरीब थे, आप कितने गरीब हो गए हैं।
गरीब का अगर न होता, अगर गरीब का सुनते तो हम अपना पेट पालते नहीं बच्चों को पढ़ाते।
आप तो लोग तो चलते रहते हो समाज में, पब्लिक से मुलाकात करते रहते हो, आप लोग खुद आंकड़ा निकाल।
पब्लिक तो कह रही है कि सबको राशन मिल रहा है, किसान सम्मान निधि मिल रही है, घर घर सिलेंडर पहुंच गया है।
राशन से क्या होता है? राशन का सिलेंडर पहुंच गया, सिलेंडर का दाम कहाँ तक पहुंच गया ये नहीं पता है। सिलेंडर की दाम भी पहुंच गया है, ये भी पता होना चाहिए।
जी,
पेट चार परिवार आपके पास हैं, 5 किलो राशन पेट भर जाएगा महीने में? अगर आप कमाएंगे नहीं तो भर जाए।
अभी तो आप लोग बताएंगे।
वही तो हम भी पूछा, आपसे भी पूछना चाहता हूँ, आप ही हैं, अगर 5 किलो राशन ले आए महीने में पूरे परिवार का पेट भर जाएगा?
नहीं, गुजारा तो नहीं होगा।
तब बताइए। वो तो लालीपाप है ना कि चुप रहो, बोलो मत, यही हुआ ना हमारा आपका। हमारी आमदनी, हमारे बच्चे कहाँ हम नहीं पढ़ा सकते हैं? आप पढ़े लिखे तभी तो इस काम को कर रहे हैं। अगर हमारा बच्चा पढ़े तो हमारा बच्चा ही काम कर सकता है। 10 रुपये कम, आप भी 10 रुपये कमाएंगे ना।
जी,
अच्छा, पढ़ाई नहीं पा रहे हैं, हम अपना पेट पालें, बच्चों को पेट पालने की शिक्षा दें, बच्चे ना जाए घूम रहे हैं, या तो delhi बॉम्बे भेजें तो वहाँ भी तो काम नहीं है, कंपनी में भी काम नहीं रह गया। जब सरकार के पास नहीं तो कंपनी में कहाँ रहे भैया?
एक मिनट, सरकार जब हम यही तो जानने की कोशिश कर रहे हैं, जैसे जब सरकार जो दावे करती है वो ये कह रही है कि शिक्षा हमने सस्ती कर दी, हर किसी को शिक्षा मिल रही है, नौकरियां मिल रही हैं।
बड़ी कहाँ शिक्षा सस्ती बताइए ना। प्राइमरी स्कूल में पढ़ाई नहीं होती है,
हाँ,
आप प्राइवेट में जाएंगे 500 के नीचे कोई फीस नहीं है, देहात में जाइए 500 के नीचे नहीं है, शहर में 1000-1200 रुपया फीस है। अब बताइए आप महीने का अगर 8,000 10,000 कमा ही लेंगे तो कितना फीस दे देंगे बच्चों को, बताइए ना। 2 बच्चे 3 बच्चे पढ़ने वाले हैं, आप हर परिवार में 2-3 बच्चे होते ही हैं भाई। किसी को बहुत बड़ा विकसित है जो एक एक बच्चे 2 बच्चे होंगे, नहीं 2-3 बच्चे होते हैं, उसमें और भी दवा दुआ खर्चा कपड़ा हमेशा खर्च आए हुए हैं, कैसे पढ़ाएंगे बताइए।
तो 2024 में आप लोग क्या देख रहे हैं, कुछ परिवर्तन होगा?
अब वो तो वक्त बताए,
क्या देख रहे हैं काका, परिवर्तन कुछ होगा?
परिवर्तन तो लाना चाहिए, परिवर्तन होगा।
सरकार अगर हमारे लिए कुछ करती है, जैसे कि हम ये नहीं कहते कि आप हमको गैंगमैन में दे दो या हमको स्टेशन मास्टर बना दो, टीटी में, हम ये नहीं कहते हैं। हम कह रहे हैं कि अगर स्टेशन पर यात्री सहायक के तौर पर आपको कुली की ज़रूरत है कि कुली चाहिए स्टेशन पर, जैसे सारी फैसिलिटियाँ बढ़ा रहे हो, अगर कुली हटा दोगे तो भी बवाल। तो अगर इन सारे फैसिलिटियों के साथ अगर आप कुली को चाहते हैं रेलवे स्टेशन पर कि कुली ना ख़त्म हो, तो मैं ये चाह रहा हूँ, मेरा पूरा भारत का जो मेरे लीडरों का एक संघ है, संगठन है, जो फेडरेशन है पूरे भारत का, जिसे मैं लीड करता हूँ, इन सारे लोगों का कहना है कि सरकार हमें कुली में ही परमानेंट कर दे और पैसा जो हम यात्री से ले रहे हैं वो टिकट पर वो लॉन्च करें। उनको 1 रुपया लेना, 10 रुपया लेना, 20 रुपया लेना, इससे मतलब नहीं है। जब वो कहते हैं कि महंगाई है ही नहीं है और जनता भी कहती है महंगाई नहीं, कुछ लोग कहते हैं महंगाई नहीं है, तो भैया अगर 1500 का टिकट ले रहा है, 700 का टिकट ले रहा है और 10 रुपया बढ़ा देंगे टिकट पर, क्या दिक्कत है? इससे हमारे देश में जो काम करने वाले 20,000 समथिंग कुली हैं, उनको आसानी से उनका पैसा आ जाएगा और सरकार के पास खजाना भर जाएगा और खजाने से वो अपना हमको वेतन दे दे और हमसे जैसा मर्जी वैसा कुली का काम ले ले। हमारा पूरा भारत तैयार है।
मान लीजिए सरकार ऐसा नहीं करती है तो आप लोगों का क्या एक्शन है?
सरकार अगर ऐसा नहीं करती है तो सरकार क्या करेगी मेरे लिए तो बताएं। हम बेरोजगार हैं, हम परेशान हैं। अब बताइए 9 साल के अंदर कंडीशन ये हो चुका है कि जो फैसिलिटी हमें पहले मिल रही थी वो भी नहीं मिल रही है। तो आप हमारे लिए बड़ा बड़ा लंबा लंबा बोर्ड लगा दे, प्रचार कर दे, तो क्या हम आपके साथ जाएंगे? आप अंदाज़ा लगाइए, जब आप हमारे लिए कुछ कर ही नहीं रहे हैं तो हम आपके साथ जाएंगे? नहीं जाएंगे ना। तो अब क्या करेंगे हम? आपने कहा था Congress सरकार 2014 से पहले थी, आपने कहा था कि हम अच्छे दिन लाएंगे, हम आपको बेहतर लाइफ देंगे, लेकिन आप बेहतर लाइफ के बजाय हम नीचे चले जा रहे हैं। तो आप हमारी बात को ना आपका मंत्री सुनता, ना आपका अधिकारी सुनता, ना आपका कोई सुनता है, तो हम किसके पास जाएंगे आप बताइए? मजबूरी है, हम फिर सरकार बदलने के लिए सोचेंगे।